हेलो दोस्तों आपका सवागत आपके अपने यूटूब चैनल एमडियो फिल्प में आज हम इस वीडियो में Master of Library and Information Science के जो स्टूडेंट है थार्ड सेमेश्टर सेकेंड इयर के जो स्टूडेंट है जिन्होंने डिस्टेंस से एडिमिशन ले रखा है Mirci. दィयानद उनिश्टि लो तक में आपके एक् intenus से लेवस के बारे में बात करेंगे थार्ड सेमेश्टर में आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेंगे ठियोडी का वेपर कितने नंबर का होगा assignment कितने नंबर की जमाँ होगी कितने घंटे आप एप पर होगा अगर आप पर टेक सब्जेक्ट की बुक की पीडिया डाउलोड करना चाते हैं तो कहां से डाउलोड कर सकते हैं इन सब के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं उससे पहले बात कर लेते हैं थार्ड सेमेस्टर में आपके कितने सब्जेक्ट रहेंगे Master of Library and Information Science के जो स्टूडेंट है थार्ड सेमेस्टर में आपके टोटल साथ सब्जेक्ट रहेंगे कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेंगे आपर आप देख सकते हैं सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट रहेगा उसका पेपर कोड़ देख सकते हैं सब्जेक्ट रहें में Information Communication and Polishes असी नंबर का थेयरी का पेपर रहेगा बीस नंबर की सैइनमेंट टोटल सो नंबर का पका पर रहेगा साइनमेंट टोट थेयरी को मिला कर तीन गंटे का पका पर होता है इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है Information Processing and Retrival 80 नमबर का थियोरी और असाइनमेंट को मिलाकर आपका पिपर हो जाएगा तीन गंटे का पिपर होता है इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है इंफॉर्मेशन, कम्निकेशन, टेकनोलोजी, एडवांश 80 नमबर का थियोरी का पिपर, 20 नमबर की असाइनमेंट दमा होगी 100 नमबर का आपका पिपर हैगा थियोरी और असाइनमेंट को मिलाकर तीन गंटे का पिपर होता है इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है e-resource management पर बीस नंबर के साइनमेंट जमा होती है, सो नंबर का असाइनमेंट और थिएरी को मिला कर आपका पर बन जाता है, तीन गंटे का पर रहेगा, इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है, इन्फोर्मेशन, एनलिसिस, कॉंशी डूलेशन, एंड री पैकेजिंग, सी नंबर का पर बीस नंबर के साइनमेंट जमा होती है, सो नंबर का अपका अपका टोटल पे पर गया सायनमेंट और थिएरी को मिला कर थीन गंटे की आपका पर रहेगा, तीन गंटे के पर रहे उता है, जो आपका अपका अला डिस्टेंस के थाड समयस्टर के जो स्टूडेंट है। आपके टोटल साथ सब्जेक्ट रहेंगे थाड समयस्टर में सब 20 सब्जेक्ट जो का थेुज़िकर पेप प्रहसी निंबर का रहेगा, 20 अ के प्रते एक सब्जेक्ट के सैंचमेंट जमा होगी, पर तेक सब्जेक्ट का आपका पेपर तीन गंटे का रहेगा अब बात कर लेते हैं एक्जाम सलेबस के बारे में थार्ड समेस्टर में आपका एक्जाम सलेबस क्या रहेगा सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट है Information, Communication and Policy इसी जो उसका एक्जाम कोड या पर आप पेपर कोड देख सकते हैं कितनी यूनिट आएंगे आपकी इस सब्जेक्ट में देख सकते हैं टोटल इसमें आपकी चियार यूनिट आएंगी कौन-कौन सी यूनिट आएंगी सबसे पहली जो यूनिट है Information and Communication इस उनिट के अंदर कौन-कौन से टोपिक आएंगे देख सकते हैं अगली जो यूनिट है यूनिट नमबर दो Information Science and Information Society इसमें आप देख सकते हैं कौन-कौन से टोपिक आएंगे आपर आप आप नो डाउन कर सकते हैं फिर सक्रीन शोट लेके भी बाद में देख सकते हैं अगली जो यूनिट है यूनिट नमबर तीन लाज एक्टस एंड पॉलिशी इसमें आप देख सकते हैं कौन-कौन से टोपिक आएंगे इसके बाद जो आपकी फोर्थ यूनिट है Economics of Information and its Management इसमें आपके कौन-कौन से टोपिक करेंगे यापर आप देख सकते हैं इस सब्जेक्ट में आपकी टोटल चियार यूनिट आएंगी असी नमबर का पर रहेगा थियोरी का बीस नमबर के साइनमेंट जमाओगी तीन गंटे आपका पर रहेगा इसके बाद आपका अगला जो सब्जेक्ट है Information, Processing and Retrieval इसका पेपर कोड देख सकते हैं थियोरी का बीपर आपका सी नमबर का रहेगा बीस नमबर की साइनमेंट तीन गंटे का आपका पेपर होता है इस सब्जेक्ट के अंदर आपके कितनी यूनिट आएंगी देख सकते हैं यूनिट के अंदर कौन कौन से टोपिक आएंगे यूनिट वन के अंदर आप देख सकते हैं कौन से टोपिक आएंगे यहां से आप नोट डाउन भी कर सकते हैं या फिर सक्रीन सोट लेके भी बाद में देख सकते हैं उसके बाद आपकी यूनिट नमबर दो से देख सकते हैं कौन-कौन से टोप पिकाएंगे इसके बाद है यूनिट नमबर तीन आयार मोडल इसमें आप देख सकते हैं कौन-कौन से टोप पिकाएंगे यूनिट नमबर टेक्णोलोजी एडवांस थियोरी आपका सब्जेक्ट रहेगा पेपर कोड देख सकते हैं अस्य नंबर का पेपर थियोरी का भी मिल इक्साइङनमेंट तीन गंटे का पका पेपर होता है इसमें आपके कौन-कौन से टोपिक हैंगे देख सकते हैं इनीट कौं से आए हैं इनीट नंबर एक आपकी रहेकी लाइपरी ओतुमेशन आप है पर करेंगे यूर चाहँ क dopo क्या ऄहीं इसके बाद और खसकते हैं kindergarten क्योन leak को सब करेंगे करेंगे इसके बाद अगली unit रहेगी artificial intelligence इसमें आपके topic देख सकते हैं यहांसे आप no down कर सकते हैं फिर screen suit लेके भी देख सकते हैं इसके बाद आपका अगला जो subject रहेगा देख लेते हैं ती resource management पेपर कोड़ देख सकते हैं असी नमबर का फिरिया पेपर 20 नमबर की assignment तीन गंटे आप इसके पर होता है कौन कौन सी unit आएगे आपर आप देख सकते हैं सबसे पहली unit है उसमे टोपिक देख सकते हैं कौन कौन से topic आएगे electronic resources या आपकी पहली उनित रहेगी इसमें कौन से topic आएगे देख सकते हैं WILL sei collection development इसमें भी देख सकते हैं युनिट नमबर तीन मेनेजमेंट इसमेंट आप टोपिक देख सकते हैं कौन-कौन से टोपिक आंगे जो आपके लास्ट इुनिट रेख सकते हैं इसके बाद आपका आगला जो सब्जेक्ट है inफोर्मेशन एलाइसस कौन सी डॉलेशन एंड री पेकेजिंग इसका पेपर कोड देख सकते हैं यहांशापनोड कर सकते हैं इसके बाद नंबर तिन इसमें आपके कौन कौन से टॉपिक आएंगे इंफोर्मेशन प्रोड़क्स में युनित नमबर चीर से आप देख सकते हैं कौन से टोपिक आपके आएंगे इसके बाद आपका अगला जो subject है digital library paper code देख सकते हैं स्टी नंबर का फिर के paper बीस नंबर की assignment तीन कंटी का भी पर रहेगा इसमें आपकी कौन कौन सी unit आएंगी कौन से टोपिक आएंगे यहां पर आप देख सकते हैं digital डेख सकते हैं यहासे आपनो डाउन कर सकते हैं फिर स्क्रीन सोट लेके भी देख सकते हैं यूनित नंबर दो को डिक सकते हैं यूनित आपस्ट कर सकते हैं डाइजेस्टर मेनेजमेंट आपका सब्जेक्ट रहेगा तीन कंट आपे पर अभीस नंबर की साइनमेंट असी नंबर तोटल आपका सो नंबर का पर पर हो गया कितने कुश्चन आएंगे आप आप देख सकते हैं कौन-कौन सी यूनिट आएंगी कौन-कौन से करें सभी बुक्स की PDF आप असानी से डाउनलोड कर सकते हैं जिस भी बुक का लिंक एम डू ने पर रखा है वह सभी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्चिन में मिल जाएं वाचा आप शीदे लिंक पर कलिक करके बुक्स की PDF डाउनलोड कर सकते हैं Master of Library and Information Science के तीसरे सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है डिस्टेंस के आप अपना एक्जाम से लिबस इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं कितने पे पर होंगे त्यूरी का पर कितने नंबर का होगा कितने नंबर की जमा होगी कितने घंटे का पर होगा अगर आप पतिक सब्जेक्ट की बुक की पीडियेफ डाउनलोड करना चाते हैं तो कहां से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप अन्य कोर्शिज का एक्जाम से लिबस देखने के लिए सबसे पहले आपको M.D.O. Help यूटूब पर सर्च करना है जैसे आप सर्च करोगे आपके सामने चैनल का नेम आजाएगा सबसे पहले आपको चैनल को सस्क्राइब करना अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रखा है तो जैसे आप सस्क्राइब करोगे आपर आपको नोटिफकेशन बेल का उप्शन मिल जाएगा उसके बाद आपको चैनल पर कलिक करना है या पर आपको काफी सारे ओप्सन मिल जाएंगे जैसे आप सक्रोल करोगे आप आप देख सकते हैं या पर आपको प्ले लिस्ट के सेक्शन में आणा जैसे आप प्ले लिस्ट के सेक्शन में आओगे या पर आपको काफी सारी प्ले लिस्ट मिल जाएंगी यापर आपको M.D.O. Distance syllabus के नाम से प्ले लिस्ट मिलेगी इस प्ले लिस्ट के उपर आपको कलिक करना है जैसे याप इस प्ले लिस्ट के उपर कलिक करोगे काफी सारी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी आप सबी कुर्स के सबी सेमेश्टर का स सले बस असानी से देख सकते हैं कोई भी आपका कूर्स हो कोई भी आपका सेमेश्टर हो इस प्ले लिस्ट के अंदर आपको सबी कुर्स जगे सबी सेमेश्टर का सले बस असानी से देखने को मिल जाएगा इस प्ले लिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल ज करें चैनल पर पहली वार आए तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें थन्य बात